Easy channel. तो फ्रेंड्स, अब हम बात करेंगे Transfer of property Act के चैप्टर सेवन की बात, जो कि गिफ्ट्स के रिगार्डिंग जो भी प्रोविजंस हैं उनसे डील करता है। तो देखिए, वैसे तो आपका ये जो Transfer of property Act है ना, इसका चैप्टर सेवन Gift से डील करता है। उसके सेक्शन 122 से लेकर 129 तक आपको किसके बारे में बताएगा, ये Gift से रिलेटेड प्रोविजंस के बारे में बताएगा। तो इस वीडियो में मैं सिर्फ आपका सेक्शन 122 डिस्कस करूंगी और इसी के साथ सीक्वेंस में हम चलते रहेंगे। 122 के बाद 123, फिर इसी तरीके से करते करते हम 129 तक जाएंगे। तो पहले मैं ना ये जो आपका सेपरेट सेपरेट सेक्शंस है ना, इसके हिसाब से आपको प्रॉपर एक्सप्लेनेशन बताऊंगी with with help of Bare Act. और उसके बाद में मैं कोशिश करूँगी कि एक कंपाइल्ड वीडियो बनाऊँ जिसमें आपको Gift से रिलेटेड ये जितने भी प्रोविज़न है ना, इनका एक क्रक्स बोलते हैं, एक एसेंस आपको मिल जाए, ताकि आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू में अगर इस चैप्टर में से Gift से रिलेटेड अगर आपका कुछ क्वेश्चन आता है तो आप उन सबको कंप्राइज करके लॉन्ग आंसर में लिख सकें। तो चलिए पहले हम स्टेप बाय स्टेप डिस्कस कर लेंगे इसके सेक्शन टू सेक्शन को। तो अभी आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे सेक्शन 122। तो सेक्शन 122 जो है वो आपका बात करता है Gift डिफाइंड, मतलब Gift क्या है, Gift क्या होता है उसकी डेफिनेशन के बारे में बात करता है। तो पहले हम देख लेते हैं कि बेयर एक्ट क्या कहता है। देखिए बेयर एक्ट क्या कहता है, Gift is the transfer of certain existing movable और immovable property made voluntarily and without consideration. तो Gift क्या है, Gift transfer of certain existing, मतलब जो प्रॉपर्टी आपकी एग्जिस्ट कर रही है उसका ट्रांसफ़र, और ये प्रॉपर्टी कैसी, चाहे वो प्रॉपर्टी मूवेबल है चाहे ये आपकी प्रॉपर्टी इमूवेबल हो, ठीक है ना, पर ये ट्रांसफ़र कैसा होना चाहिए, वॉलंटरीली होना चाहिए और विदाउट कंसिडरेशन होना चाहिए। तो Gift क्या होता है, Gift किसी मूवेबल या इमूवेबल, ठीक है ना, मूवेबल या फिर इमूवेबल प्रॉपर्टी के ट्रांसफ़र को कहते हैं जो कि वॉलंटरीली की गई हो और बिना किसी कंसिडरेशन, मतलब उसके Gift करने के एवज़ में उससे कुछ लिया ना गया हो कंसिडरेशन के तौर पर, बाय वन पर्सन जिसे हम कहेंगे डोनर, एंड टू अनदर जिसे हम कहेंगे डोनी, एंड एक्सेप्टेड बाय और on behalf of the donee. तो क्या कहता है ये कि Gift आपका ट्रांसफ़र ऑफ सर्टेन एग्जिस्टिंग, चाहे वो प्रॉपर्टी इमूवेबल है या मूवेबल प्रॉपर्टी है, उसका ट्रांसफ़र एक पर्सन से दूसरे पर्सन में वॉलंटरीली और बिना कंसिडरेशन के होता है। जो देने वाला होता है उसे कहते हैं हम डोनर। क्या कहते हैं, डोनर। और जिसको दी जाती है वो क्या होती है, वो कौन होगा, डोनी। फाइन।
तो डोनर डोन डोनेट करने वाला मतलब Gift करने वाला, और डोनी कौन होगा आपका जिसको दिया जा रहा है, ठीक है। और साथ साथ में एक और कंडीशन क्या है इसमें, एक्सेप्टेड बाय और on behalf of the donee. और Gift की कंडीशन एक ये भी होती है कि वॉलंटरी और विदाउट कंसिडरेशन होने के साथ साथ में ये आपका डोनी के ज़रिए एक्सेप्टेड भी होना चाहिए। डोनी या उसके बिहाफ में उसका कोई रिप्रेजेंटेटिव भी इसे एक्सेप्ट कर सकता है। अब आपका इसका ना प्रॉपर एक्सप्लेनेशन क्या लिखेंगे आप, उसको मैं आपको बता देती हूँ। तो डेफिनेशन जैसे आपका है ना, ये आपका इसमें Gift डिफाइंड है आपका section 122 of TPA. इसमें आपका ना इसी में एक पोर्शन आपको क्या मिल जाएगा, acceptance when to be made वाला, इसको भी हम अलग से एक्सप्लेन करेंगे। पहले हम देख लेते हैं कि जो डेफिनेशन वाले पोर्शन में क्या लिखा गया था बेयर एक्ट के हिसाब से, जिसको आप कंपाइल करके लिख सकते हैं। अगर gift is a voluntary transfer of existing property, चाहे वो मूवेबल हो या इमूवेबल हो, without consideration from a donor to a donee and accepted by और ऑन बिहाफ ऑफ डोनी। तो ये प्रॉपर एक्सप्लेनेशन है कि Gift क्या है, एक वॉलंटरी ट्रांसफ़र है किसी एग्जिस्टिंग प्रॉपर्टी का, चाहे वो मूवेबल है चाहे इमूवेबल है, और बिना कंसिडरेशन को होता है, डोनर से डोनी के पास में जाता है Gift, और ये एक्सेप्टेड होगा डोनी के ज़रिए या फिर उसके बिहाफ में कोई उसका रिप्रेजेंटेटिव इसे एक्सेप्ट करे। अब इसका जो सेकेंड पोर्शन है वो क्या कहता है आपका, acceptance when to be made. मतलब ये जो एक्सेप्टेंस की बात कर रहे हैं, किसके एक्सेप्टेंस की बात कर रहे हैं, डोनी के ज़रिए जो Gift की एक्सेप्टेंस है। ऐसा नहीं है कि मान लीजिए मैं अपनी प्रॉपर्टी किसी को Gift करना चाहता हूँ तो मैंने Gift कर दिया उसे, पर जब तक वो एक्सेप्ट नहीं करेगा तब तक उसे पूरा Gift को कंप्लीट नहीं माना जाएगा। तो एक्सेप्टेंस, एक्सेप्टेंस कब होनी चाहिए, ठीक है ना, वो आपका इस पोर्शन में लिखा गया है। तो देखिए इसके हिसाब से क्या है, such acceptance must be made during the life time of the donor and while he is still capable of giving. तो ये कहता है कि एक्सेप्टेंस, एक्सेप्टेंस जो है वो कब होनी चाहिए, जो डोनर है ना उसकी लाइफ टाइम के अंदर, मतलब Gift जो देने वाला है जब तक वह जीवित है उस, उसके जीवित रहने तक ही आपका ये एक्सेप्टेंस वैलिड माना जाएगा। फाइन। उसके एक बार मरने, अगर मान लीजिए वो मर जाता है, उसकी डेथ हो जाती है, तो उसके बाद अगर आपका डोनी एक्सेप्ट करता है तो ये आपका वैलिड नहीं होगा। तो एक तो ये हो गया कि life time of donor and while he is still capable of giving, ठीक है। और जब वो आपका, बोलते नहीं है, ये उसकी बात हो रही है कि आपका ये जो डोनी है वो आपका कैपेबल ऑफ गिविंग एक्सेप्टेंस होना चाहिए। Fine. If the donee dies before acceptance, पर मान लीजिए कि डोनी कि एक्सेप्ट करने से ही पहले, एक्सेप्ट करने से, Gift के एक्सेप्ट करने से पहले डोनी की डेथ हो जाती है तो ये आपका वॉइड माना जाएगा। मतलब डोनर और डोनी दोनों ही लाइव होने चाहिए आपके Gift देने के टाइम में और Gift एक्सेप्ट होने के टाइम पे। तो इसका एक्सप्लेनेशन देखिए कैसे लिखेंगे। Acceptance is a necessary condition for a valid gift. It means that the donee agrees it means that the donee agrees to receive the property from the donor. तो यहाँ पर एक्सेप्टेंस जो है ना वो एक नेसेसरी कंडीशन है एक वैलिड Gift के लिए, जहाँ पर डोनी आपका एग्री होता है उस प्रॉपर्टी को डोनर्स के द्वारा जो प्रॉपर्टी दी Gift की जा रही है उसको रिसीव करने के लिए। Acceptance must be made during the life time of the donor. मतलब ये जो एक्सेप्टेंस हो रही है ये डोनर के लाइफ टाइम के अंदर ही होने चाहिए। इसका मतलब है donor must be alive when the donee accept the gift. मतलब जब डोनी Gift एक्सेप्ट करे तो उस टाइम पे डोनर आपका अलाइव होना चाहिए, जीवित होना चाहिए। If the donor dies before the donee accepts, अगर मान लीजिए कि डोनर पहले, डोनर की पहले डेथ हो जाती है और डोनी एक्सेप्ट बाद में करता है, मतलब उसकी डेथ के बाद एक्सेप्ट करता है, तो Gift को कंप्लीट नहीं माना जाएगा और Gift आपका वॉइड हो जाएगा। Fine. Acceptance must also be made while the donor is capable of giving, which means that the donor must have a legal capacity to transfer the property. तो यहाँ लिखा है ना, एक्सेप्टेंस जो है कब होनी चाहिए, जब आपका डोनर आपका क्या है, उसकी मतलब उसकी कैपेबिलिटी होनी चाहिए Gift देने की। कैसे कि आपकी जो डोनर है उसकी लीगल कैपेसिटी होनी चाहिए किसी प्रॉपर्टी को ट्रांसफ़र करने की, उसके पास में कुछ लीगल राइट्स होने चाहिए। For example the donor must not be a minor. कोई भी जो डोनर है वो माइनर, इनसेन या इंटॉक्सिकेटेड नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। माइनर मतलब जिसकी एज आपकी कम है, अठारह साल बोलते हैं ना, जो आपका मेजर नहीं है, अठारह साल से कम आयु का है, फाइन। इनसेन किसे कहेंगे, जो अपने होशो हवास में नहीं है। इंटॉक्सिकेटेड मतलब जिसने कोई नशा किया हुआ है या किसी को बोलते हैं ना सडेट करके अगर उससे कोई उसकी प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र की कराई जा रही है, तो मतलब प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र करने के लिए वो आपका कैसा होना चाहिए, एक मेजर होना चाहिए, प्रॉपर तरीके से मेडिकल मतलब ये फिजिकल और मेंटली फिट होना चाहिए, कोई किसी भी तरीके से इंटॉक्सिकेटेड नहीं होना चाहिए, फाइन। मतलब एक तरीके से जैसे कॉन्ट्रैक्ट करने की कैपेबिलिटी होती है वही कैपेबिलिटी होनी चाहिए। If the donor loses his capacity before the donee accepts the gift is void. और अगर मान लीजिए कि डोनर जो है वो अपनी इस कैपेसिटी को लूज़ कर जाता है, किस चीज़ की, प्रॉपर्टी को ट्रांसफ़र करने की, ठीक है ना, कैपेसिटी को लूज़ कर जाता है, तो भी Gift आपका वॉइड माना जाएगा।
Now if the donee dies before acceptance, अब कंडीशन आती, पहले तो कंडीशन थी कि जब डोनर डाई हो जाए एक्सेप्टेंस पे से पहले वो भी Gift वॉइड है, पर मान लीजिए कि जिसको Gift दिया जा रहा है उसी की डेथ हो गई है एक्सेप्ट करने से पहले, तभी भी Gift आपका वॉइड माना जाएगा। This means that the property does not pass to the heirs और आयोस और लीगल रिप्रेजेंटेटिव्स और ऑफ the Donny. तो इसका मतलब है कि जो प्रॉपर्टी है तब ना तो डोनी के जो लीगल रिप्रेजेंटेटिव या जो उसके बोलते नहीं है जो उसके हायर्स होंगे, लीगल हायर्स जो होंगे ना, उनके पास में नहीं जा सकती है, but remains with the donor और his heirs. तो प्रॉपर्टी किसके पास में रहेगी? डोनर के पास में या फिर उसके लीगल रिप्रेजेंटेटिव्स के पास में। The donee must be alive and capable of accepting when the gift is made. तो यहाँ कंडीशन क्या ज़रूरी है कि डोनी जो है वो भी अलाइव होना चाहिए, सॉरी डोनी भी आपका अलाइव होना चाहिए। कब अलाइव होना चाहिए और कैपेबल होना चाहिए एक्सेप्ट करने के लिए Gift को, तभी ये आपका कंप्लीट माना जाएगा। तो फ्रेंड्स ये जो हमारा टॉपिक था, ठीक है ना, ये टॉपिक हमारा सेक्शन 122 हमने डिस्कस कर लिया है पूरा। आई होप आप लोगों को इसमें समझ में आया होगा, आपको हेल्प मिलेगी इसको आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी और साथ साथ में बेयर एक्ट को प्रॉपर समझने के लिए। तो चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। इससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि अगर आपको वीडियो पसंद आते हैं तो लाइक शेयर, लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।